नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती 2024 के बारे में बात करेंगे आज के इस वीडियो में। दोस्तों, नए छात्रों को बता दें कि CP Smart Classes का जो मोबाइल ऐप है वो जो गूगल प्ले स्टोर पे उपलब्ध है और आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आपको ये ऐप मिल जाएगा। इस ऐप को डाउनलोड करके आप BPSC 3.0 की तैयारी और STET 2024 की तैयारी कर सकते हैं। दस हज़ार स्टूडेंट पहले से यहाँ पढ़ रहे हैं और म्यूजिक का जो कोर्स है 3.0 मोस्ट पॉपुलर कोर्स हो गया है इस समय। 3.0 में सफलता के लिए छात्र इस कोर्स को ज्वाइन कर रहे हैं। इसके साथ साथ STET 2024 के कोर्स को भी ज्वाइन कर रहे हैं। देखिए, म्यूजिक में तो बहुत सारे छात्रों की हमारे यहाँ से नौकरी लगी हो, चाहे वो ट्री वन हो या फिर ट्री टू हो, दोनों में काफ़ी ज़्यादा छात्रों की नौकरी लगी है। लेकिन इस बार एक नया कोर्स है, वो है कला विषय का। जो कला या ललित कला या आर्ट आप जो बोलते हैं, उसका भी कोर्स CP Smart Classes पे आ गया है और ये कोर्स आप ज्वाइन करके कला विषय से भी शिक्षक बन सकते हैं। किसी भी प्रकार के कोर्स से रिलेटेड जानकारी के लिए आठ सौ उनतीस नौ सौ बाईस सिक्स नाइन सिक्स जीरो इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है। तो दोस्तों, जो अभी STET 2024 की परीक्षा दे रहे हैं, जिन्होंने STET अभी पास नहीं किया है, क्या उनको BPSC 3 वाले एग्ज़ाम में बैठने को मिलेगा? ये प्रश्न है। तो आप एक चीज़ जान लीजिए, BPSC 3.0 का जो फॉर्म भरा जाएगा वो अभी हफ्ते दस दिन बाद शुरू हो जाएगा। चौदह या पंद्रह फरवरी से इसके फॉर्म आ जाएंगे, ऑनलाइन आप भरना शुरू कर देंगे। और BPSC 3.0 की जो क्वालिफिकेशन होती है, वो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है वो जैसे कि आप ग्रेजुएशन किए हों या पोस्ट ग्रेजुएशन किए हों, उसके साथ साथ STET मांगता है, STET PAPER 1 या पेपर 2। अगर आपके पास STET नहीं है तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। तो जाहिर सी बात है कि जब आप ये फॉर्म भरेंगे, BPSC 3.0 का जब फॉर्म आ जाएगा तो आपके पास ये क्वालिफिकेशन नहीं होगी, आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। ये वैकेंसी आपके लिए है ही नहीं। आपके लिए जो वैकेंसी आ रही है वो BPSC 4.0 आ रही है और उसकी भी डेट फाइनल हो चुकी है। 24 अगस्त को उसका पेपर होगा, 24 सितंबर को उसका रिजल्ट जारी किया जाएगा। पहले ही इसकी घोषणा की जा चुकी है। तो जो छात्र कंफ्यूज है कि हम STET और BPSC दोनों अभी 15-20 दिन में पढ़ के निकाल लेंगे, तो अपने भ्रम को जो है भ्रम से बाहर आ जाए। और जो लोग मिसगाइड कर रहे हैं छात्रों को वो मिसगाइड करना कृपया बंद कर दें। बीपीएससी थ्री वाले वही स्टूडेंट यहाँ पे एलिजिबल है, वही स्टूडेंट वहाँ पढ़ सकते हैं जिनके पास STET पहले से है, जो STET पहले से पास हैं, जिन्होंने STET क्वालिफाई कर लिया है। और STET 2024 वाले अपना ध्यान केवल STET पे ही लगाएं, बीपीएससी के चक्कर में मत पड़ें, नहीं तो ना STET क्लियर होगा ना बीपीएससी थ्री में तो आप बैठ ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए STET पे ही ध्यान दें, क्योंकि अगली वैकेंसी जो है आपके लिए आ रही है। और बीपीएससी थ्री के लिए मैं छात्रों से यही बोलूँगा कि अगर आपने 1.0 में एग्ज़ाम दिया, 2.0 में एग्ज़ाम दिया और अभी आपका सिलेक्शन नहीं हुआ है, तो 3.0 का जो एग्ज़ाम है आपका लास्ट अटेम्प्ट है। आपको मालूम है ना, शिक्षक भर्ती के लिए बिहार में केवल तीन ही अटेम्प्ट मिलते हैं आप, तो अपना अटेम्प्ट बर्बाद मत कीजिए। बीपीएससी थ्री को बहुत ही सावधानी से दीजिए। अगर आप टू में असफल हैं या वन में असफल हैं या दोनों में असफल हैं, तो आपके लिए बीपीएससी थ्री बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अभी भी समय है, संभल जाइए और अच्छी किताबों की स्टडी कीजिए, अच्छे कोचिंग संस्थान से पढ़िए और अच्छे नोट्स बनाइए, अच्छी टेस्ट सीरीज सॉल्व कीजिए। कुछ कोचिंग संस्थान जो है STET 2024 और बीपीएससी का कंबाइंड कोर्स चला रही हैं। कंबाइंड कोर्स चलाने से क्या फ़ायदा है? कंबाइंड कोर्स अगर आप के चक्कर में आप पढ़ेंगे तो ये बीपीएससी थ्री की चीज़ें आप पढ़ना शुरू कर देंगे, जो कि आपके STET में आनी नहीं है और बीपीएससी थ्री में आप एलिजिबल नहीं है। बीपीएससी 4.0 के लिए आपके पास बहुत टाइम मिलेगा फिर से पढ़ने के लिए। आप पहले STET तो पास होइए, पहले उस काबिल तो बनिए कि आप जो है STET पास करने के बाद बीपीएससी में बैठने के लायक बन जाएं। कुछ लोग बोलते हैं कि सर STET और बीपीएससी दोनों का कंबाइंड कोर्स चाहिए। हमने तो कंबाइंड कोर्स नहीं चलाया है, क्योंकि बीपीएससी अलग चीज़ है, STET अलग चीज़ है, दोनों चीज़ें बिल्कुल अलग अलग है। जब आप टेंथ और ट्वेल्थ का कंबाइंड कोर्स एक साथ नहीं पढ़ सकते हैं तो बीपीएससी और STET का कोर्स कैसे एक साथ पढ़ सकते हैं? जब दोनों एग्जाम आप टेंथ और ट्वेल्थ का एक बार नहीं दे सकते हैं तो आप बीपीएससी और STET कैसे दे सकते हैं एक साथ? स्टेप बाय स्टेप चलना ही सही है। पहले STET पास कीजिए, उसके बाद बीपीएससी पे ध्यान केंद्रित कीजिए और जो STET पास है वो बीपीएससी थ्री पे लग जाए, क्योंकि एक मौका निकलेगा तो एक चांस आपके हाथ से निकल जाएगा। बस मैं इस वीडियो के माध्यम से छात्रों को यही मैसेज देना चाह रहा था। और जो छात्र अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह की अपडेट आपको समय पर मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।